इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Maha Mumbai metro operation corporation limited की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। आपकी परमानेंट जॉब रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Maha Mumbai metro operation corporation limited की तरफ से जारी किया गया है। ये आपकी एक पीएसयू कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र में आती है। तो फिलहाल इनकी तरफ से परमानेंट बेसिस पर जॉब्स निकाली गई हैं। बाकी आप पोस्टें यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी यहाँ पर किन किन पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। टोटल यहाँ पर आपकी 19 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी और ये सभी वैकेंसीज यहाँ पर डेपुटेशन बेसिस पर निकाली गई हैं। तो जो लोग इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट मैनेजर Civil के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है Civil इंजीनियरिंग में किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बी बी टेक वालों से यहाँ पर मिनिमम पाँच साल का और Diploma वालों से यहाँ पर मिनिमम सात साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है। एक्सपीरियंस आपका होना कहाँ का चाहिए आप देख सकते हैं। एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए construction, maintenance of track, bridge, viaduct, building, structure of railway, metro rail या फिर मोनोरेल का। बात करें आपके पे लेवल के बारे में तो सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवन सीपीसी के अनुसार एस ट्वेंटी की मिल जाएगी। सैलरी यहाँ पर आपको छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक मिलने वाली है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर सेक्शन इंजीनियर Civil के लिए। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है Civil इंजीनियरिंग में किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बी बी टेक वालों से यहाँ पर चार साल का और Diploma वालों से यहाँ पर मिनिमम छः साल का इन एरियाज़ का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी छियालीस साल रखी गई है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सेक्शन इंजीनियर Civil के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है Civil इंजीनियरिंग में किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बी बी टेक वालों से यहाँ पर दो साल का और Diploma वालों से यहाँ पर मिनिमम चार साल का इन एरियाज़ का एक्सपीरियंस मांगा गया है। सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवेंथ सीपीसी के अनुसार एस फिफ्टीन की मिल जाएगी।
अगली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है मैनेजर आईटी के लिए। एक पोस्ट पर वैकेंसी है जहाँ पर सब लोग अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, और इसके साथ ही आपके पास मिनिमम सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है असिस्टेंट मैनेजर आईटी के लिए। अगर आपने Diploma या फिर बी बी टेक किया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर साइंस या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग में किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, और मिनिमम आपके पास पाँच साल का अगर आपने बी बी टेक किया है और सात साल का अगर आपने Diploma किया है, इतना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी चौवालीस साल रहेगी। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर सेक्शन इंजीनियर आईटी के लिए। टोटल दो पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर आपने Diploma किया है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, और मिनिमम आपके पास चार साल या फिर छः साल का एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है सेक्शन इंजीनियर आईटी के लिए। टोटल चार पोस्टों पर वैकेंसी है। अगर आपने Diploma या फिर बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर आईटी इंजीनियरिंग में, और बी बी टेक वालों से यहाँ पर दो साल का और Diploma वालों से यहाँ पर चार साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है। और जनरल कंडीशंस में आपको यहाँ पर बताया है आपकी जो भी एज है, क्वालिफिकेशन है या आपसे यहाँ पर जो भी एक्सपीरियंस मांगा गया है उसकी कट ऑफ डेट एक मई 2023 रहेगी। और बात करें आपके रिजर्वेशन के बारे में, तो रिजर्वेशन यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के अनुसार मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रखा गया है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ से आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपसे आपकी बेसिक डिटेल्स मांगी गई हैं। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से फिलअप करनी है और इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको सेल्फ टेस्ट करना है, एक सिंगल पीडीएफ तैयार करनी है और आपको भेज देना है यहाँ पर अलग-अलग ईमेल्स पर। अगर आप असिस्टेंट मैनेजर Civil पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अपना अपडेटेड सीवी इस ईमेल पर से सेंड करना है। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर है सीनियर सेक्शन इंजीनियर Civil के लिए, और आप जो है पोस्ट के आगे ईमेल आईडी देख सकते हैं। आप जिसके लिए भी इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Civil इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।